सबसे पहले में अभी बात कर लेती हूँ तुला राशी की तुला राशी को राशी वालों गो आज बहुत सोस समझकर संभल कर अपने दिन की शुरुआत करने हैं कोई भी काम ऐसा मत करेगा, गेर कुर्मी काम ऐसा मत करेगा बिसनस में या फिर आपके अगर गौर्मेंट जॉब कर रहे हो या प्राइबट जॉब कर रहे हो Otherwise आप बस जाओगे, कोट केसिस में आपको पंड़ा पढ़ सकता है वहर बहुत सोस समझकर चलाईएगा, accidents होने के chances बनते हैं मित्रों से बात करते हूँ, अगर आपके मध्वेत हो गई तो ग्रोध में आकर उनको कोई कटू बचर मत करेगा साइड हो जाएगा, otherwise आपके रिलेशन्स खराब हो सकती है Same situations, loving partner के साथ में भी हो सकती है, married life में भी हो सकती है अगर आपके कोई मध्वेत आपको लग रहे हैं कि हो रहे हैं, तो आप अपनी बात को ना रखती हुए, बहंस ना करते हुए, side हो जाएगा Students की मैं बात करना हूँ, तो student का समय सही है बिल्कुल, लेकिन आपने क्या करना है, अपने आप पर विश्वास रखे, past में जो हुआ है, छोड़ दीजिए, भूल चाहिए, और अपने आगे के बारे में सोचे, सही होगा अगर आप अपने पिता के साथ कोई काम कर रहे हैं, तो पिता का आश्रवात लिजिए, माता का भी आश्रवात लिजिए, आपके सभी काम बंते चले जाएंगे आपने भोले बाबा के मंदिर जाकर, शिप मंदिर जाकर आपने कच्छे दूद का और घी और दही के साथ में आपने जर्व शेक करना है आपको बहुत अच्छे रिजर्ट ही लिए अपनी लाइच में जो भी करें किसी से कहीए, मत बताईए, मत थोड़ा सा गुप्त रखिए आपको रोग हो सकते हैं किसी तरह के, हल्थ के अपना ध्यान दियार दखिए और खाने पिने का विशेश करके ध्यार दखिए बिपी की प्रॉब्रम हो सकती है, शुगर की हो सकती है, अपना बहुत जादा आपने ध्यान रखना है, जोइंट्स पगेरा पेन आपके आज हो सकती है, राइट हैंड में कहीं छोड़ चपट लिख सकती है, बहुत सो समझ कर आप चलिएगा तुला राशी के बाद में बात कर लेती हूँ, ब्रिश्चिक राशी की, ब्रिश्चिक राशी का समयाच हूँ बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है, अगर समत धनकी प्रापती है, शटन गेर गन रहे हैं आपके और आपको सभी की सहायता मिलेगी, लाइफ पार्टनर की साहता मिलेगी, लविंग पार्टनर की साहता मिलेगी, बिजनस करते हो, तो आपके पार्टनर की साहता मिलेगी, बिजनस पार्टनर की, अगर आप जॉब करते हो, कलिक्स की और आपके बहुत साच आपकी सुनेंगे, अगर आपको ये साहता नहीं मिल पारी है, तो सिर्फ और स्रीफ आपकी अपनी एटिट्यूट की वज़े से और थोड़े से प्रोध के वारे में प्रोध की वज़े से अपना थोड़ा सा आप ख्याल रखिया इन बातों को आपका सारा कुछ सही होगा जहूं दिशाओं से आज आपके बेनिफिट के योग बनने हैं स्टुडेंट का भी मन लगेगा पढ़ाई में कुछ एक्स्टा कॉलिकरम अक्टिविटीज भी करेंगे फ्रेंड्स के साथ में लाइफ अपनी इंजॉई करेंगे आज के दिए मैं टैलिफोनिक हो जाए मिलने से हो लविंग पार्टनर में भी अपने पार्टनर को मिल के टाइम स्पेट कर सकता है इंजॉईमेंट वाला दिन आपका होगा आज आज कुछ नयाग करने की सोचेंगे और नयाग करेंगे भी जो शरूत सास है आज आज आपने आप जिंदगी को स्टार्ट करेंगे स्टार्ट तो है आपके जिंदगी लेकिन कहीं न कहीं किसी न किसी प्रॉब्लम्स जो चलती आ रही है वो आज सौल्फ होते में दिख रही है आज आज आप कहीं पर भी पैसा लगाएं लगा सकते हैं रिक्स आज आज आप ले सकते हैं आपके लिस रही है ब्रिशिक राशी वालों का लखी कलर है वो है यलो और नमबर है फोर ब्रिशिक राशी के बाद में मैं बात कलती हूँ धनूराशी की आज आप में एक पॉज़िव एटिट्टीट है, एनर्जी है, उटसा है नया कुछ करने के आप सोच रहे हो, बहुत दिन से आप बिजनस पार्टनर के कोई देख रहते हैं कोई आपके साथ में छुड़े तो आज वो आपके खोश पूपी हो चाहेगी, जिसको लेना चाहते हैं तो अपने बिजनस पर आप ले लिजेए, वो आज आपके लिए सही बढ़नेगा अगर आप जॉब करते हो, गॉर्मेंट जॉब करते हो, तो इलीगल काम मिल्कुल मत करेंगा, बाद में आप बस चाहोगे या फिर किसी को आजब अनिसेसरी सलाव मत दीजेगा, जब तक आप से कोई सलाव माननी लेता, सेंग कंडिशन आपकी प्राइबट जॉब में भी अप्लाइ होती है अगर आपके बस आप से कुछ कहते हैं, तो उनकी एक अंसर सुनके दूसरे से निकाल दीजेए अगर वो बात आपको इस वक्त सही नहीं लग रही है, बाद में उस बात का, शाम के बाद में रात हो अमल जरूर करेगा आपकी कोई भी प्राइब्रम हो, इसका सुलूशन आपको खुट पर खुट दिल जाएगा लविंग पार्टनर की बात करें तो हमाज का दिल अच्छा है और लविंग पार्टनर की बात करें तो नॉर्मल है, शाम के बाद थोड़ी किपिट हो सकती है, तो सिच्टूशन आप समालीजेगा पैसा आप कहीं भी लगा सकते हो, पैसे कि कोई ऐसे सिच्टूशन नहीं दिखती आपको मुँ में चाले हो सकते हैं, इस शीज का थोड़ा ध्यान रखिए, तो कि कुछ गरम थंडा मत खाईएगा मौसम बदल रहा है, अपनी सेहत का ख्याल रखिए, और वाइस आपको प्रॉब्रम हो जाएगी हल्थ की वहाँ बगेर आप चला रहे हो, तो थोड़ा सा देख करके चलाएए, और वाइस छोटे भूटे आपके खरोश बगेर आपको लग सकती है बच्चों का खास करके आपने ध्यान रखना है, और वाइस बच्चों की सेहत में भी खराबी दिख रही है आपने अपने परिबार के साथ में मिलके रहना है, उनकी सला के साथ में चलना है माता की सला लेकर एखनी कोई भी काम शुरू करेंगी, तो आपका कामा सिरस हो जइगा आपका लग के सरीा है और लग की नमबर नुब ऩूर दनुराशी के बार में बात कर आज आप जो भी आपके महत्पून जो अकांशा है वो चरन सीमा पर है आप जो सोच रहें जो आपने अपने लाइफ में पाना चाहती हो बॉल्स आपने सट कर रखे हैं आप कुछ वीजन आपने देख रखा है उसे पूरा करने का आज कर दिन है पूरा करने का मतलब कि उसे आप प्यामले के सलाव लेंकर के आप एक जो भी कांशा होगे वो काम आपके कभी भी अधूरा नहीं रहेगा अज अपने आपको पूरा आज दिन है बहुत अच्छा दिन है अच्छी से काम करिए आपके कदम चोंएगी पैसा लगाना चाहते हो तो आप ऐसा डिबोजिट करिये पैसा लगाये आपको बैनिफिट अवश्चिप करने काम श्रू करना चाहते हो प्लानिंड करना चाहते हो तो आज कर लीजिए मिल्कुल शाहिए दिनुल क्रें लेशंशिप विए भी ओईट फूर्फ पलावर आप निखाने पिने की चीज़ को लेकर नॉमल सी बात हैं तो इस चीज़ को आप सम्हाल सकते हो समझदारी के साथ में कर सकते हो अपने लाइफ को खुश्यूंबरा आपका लखी कलर है सफेद वाइट और लखी नमबर है सेवन मगर राशी के बाद में बात कर लेती हूँ कुम्ग राशी की आपने बहुत सोच समझ कर अपना जो भी निन्या लेना है लाइफ का आज लेना है वहाँ न आपने बहुत सोच समझ कर चलाना है रिस्क आप आज avoid करिए बतलाब अगर नोकरी में चाहते हो तो बिल्कुल ना करिए नोकरी में से आपकी नहीं लग जाएगी किसी को सला आज आप बिल्कुल भी मत दीजिए सला वलकी लीजिए अपने हजबन की बात मान करके चलेंगी तो आज आपका दिन बहुत सही रहेगा और husband अपने wife की आपने क्या नहीं करना है अगर आप student हो तो online ज्यादा आपने आपको आज इमरेंज नहीं करना है अपने पढ़ाई में ध्यान देना है या फिर अपने friends के साथ अपने brother और sisters के साथ अपने parents के साथ time spend कीजिए आज आपका दिन बहुत सही रहेगा अननेसेसरी की tension मज लिजिए tension रहोगे तो आपको migraine की problem होगी और migraine की विज़सा आपकी eyesight भीक होगी और दरद भी हो जाएगी अगर आपने अपनी health सही रखनी है तो आज आपने tension बिर्कुल ही रखनी है tension ना रखते हुए आप शिवलिंग पर जाएगा मंदिर में जाएगा खोले बाबा के और आपने क्या करना है दही और चीनी से उन्हें नहलाना है उसके बाद में उनके उपर जलका विशेक करना है नंदी महराजजी को आज आपने बेल पत्रे चड़ाना है और एक सफेद कलर का push आपका दिन बहुत अच्छा होगा सही रहेगा आपके लाइप में जोगे आप decision ले रहे हो सही तरीके से लेते होगे आपका lucky color yellow है और lucky number आपका 8 है कुम राशी के बाद में भी बात कर लेती हूँ मीन राशी की मीन राशी का दिन आज बिल्कुल सही रहेगा मीन राशी वालों के लिए कोई problem भी दिख रहे है लेकिन आपके नादानी और जिद्धी पने की वज़े से आप थोड़ी सी problem create कर सकते हो लाइफ पार्टनर में भी आपको over workload की वज़े से आपने time ना देंगे तो problem होगी otherwise कोई problem नहीं दिखती बलकि आप अपना time अची से spend करोगे अपनों के साथ spend करोगे कुछ-कुछ नए वेंजन बना के आप खा सकते हो कोई नया धरम करम के कामों में अगर आप पैसा लगाएंगे या फिर आप society में किसी की help करेंगे कुछ खाना बना के किसी करीबों को खिलाएंगे तो आपका दिन बहुत महत बुन जाने वाला है आप जो भी काम करोगे अपनी life में आपको success मिलेगा अगर संतान सुख पाना चाते हो तो उसकी भी प्राप्ती होगी लविंग लेशन्शिप पे हो बात मैरिश तक लेके जाना चाते हो या फिर किसी का propose करना चाते हो आज का दिन मिल्कुल सही है कहीं पैसा लगाना चाते हो कोई बड़ा समान वेकर ऐसे कुछ भी खरीदना चाते हो तो भी आज का दिन सही है लेकिन आप क्या करिएगा थोड़ से पैसे निकाल करके पहले बोले बाबा के मंदी जाके उनके बुलक में डाब दीजेगा या फिर किसी नीडी बन को जिनको वाके ही ज़रूते हैं उनको उन पैसों से कुछ खाना का समान लेकर कि आप दे जजेगा वाइट कलर का समान अगर दोगे तो आपके लिए बहुत शुप होगा आप अपनी लाइफ की जो भी परिशानिया हैं अपने पार्टन के साथ में शेर करिए आपको बहुत अच्छा पॉजिटिव रिजर्ट में लेगा अपनी समस्याओं को दूसरों को मत बताईए अपनी समस्याओं को खुद को बताईए जिन पर आपको विश्वास से उनके साथ में शेर कुछे अपनी प्रॉब्म्स किसी को बताऊगे तो आपका दुख जादा बढ़ेगा, कमेगा नहीं समय आपका अनुपूल है तो आप अपनी लाइफ के डिसिजन्स ले सकते हैं और किसी को सलाह भी दे सकते हैं आपका लखी कलर क्या है? आपका लखी कलर है ग्रे, अपना ध्यान रखीएगा खुश रहीएगा लेकिन नंबर आपका है नाइब आप से भी अपना ख्याल रखीएगा और जितनी मेरे राशियां बताई हैं यह चंद्र राशी के हिसाब से हैं यानि कि आपके पूली में जहाँ पर चंद्र है इसके अधार पर आज के गोचर के हिसाब पर चंद्र किस्तिनी के हिसाब से आपके सारे दिन बताए जाते हैं अपना सभी ख्याल रखीएगा खुश रहीए किसी को दो कोई डाउट हो तुम्झे कॉमें बॉक्स में जरूर लिकर बताए कि आपको और क्या जानना चाते हो और सबसे महादिफ्य उपाय जो मैं महा सिद्धात्री का देरी हूँ आपको उनका मंत्र वही मैंने पहले में बता दिये है और आपके जो भी कामना है महा से कहिए एक नारियल ले लेजएगा नारियल को लाग दुपत्ता आता है चुन्डरी आती है छोटी सी